आज मैं आपको स्पेशल स्ट्रॉबरी लसी बनाना सिखाऊंगी इसके लिए हमें चाहिए एक कप दही एक कप मैंने लिया है फ्रेश स्ट्रॉबरी जिनको मैंने ब्लेंट कर लिया था चार से पांच टेबल स्पून क्रीम शुगर आपको जितना मिठास पसंद है दो से तीन टेबल स्पून रोज वाटर चाहिए वन टी स्पून रुअफसा और तुख मलंगा यह हम डालेंगे गार्णिश के लिए हमें चाहिए और मैंने एक टुश्पून तुख मलंगा को एक केक कप ज़ी शामिल कर रही हूँ इसके साथ ही मैं क्रीम शामिल कर रही हूँ और चीनी एक टी स्पून रोज वाटर और आइस क्यूब्स हमें चाहिए होंगी इसको ठंडे के करने के लिए अब हम इसको ब्लेंट करेंगे अब हम अपना एक सर्विंग ग्लास लेंगे और इसमें जो रू अफजा था ये इसको अम इस तरह से ग्लास के किनारों पर लगाएंगे और इसको रोटेट साथ में करते रहेंगे इस तरह से देखें ये हो गया अब हम इसमें अपनी स्ट्रॉबरी लस्टी डालेंगे रोज वाटर से बहुत अच्छी इसमें खुश्बू आ रही है आप जरूर शामिल कीजिएगा और इसके बाद हम इसमें डालेंगे उपर से ये तोह मलंगा और इसको अब हम एक स्ट्रॉबरी के साथ सर् कर देंगे ये देखे हमारी स्ट्रॉबरी लस्टी जो है वो त्यार है ट्राइ कीजिएगा और थैंक्यो फो वाचिंग आर वीडियो